नमस्ते दोस्तों, Green TV के कार्यक्रम पूछे अपना सवाल में आप सभी का स्वागत है, मेरे यानी कि अंशु कुमार के साथ। दोस्तों, इस कार्यक्रम में आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हमारे एक्सपर्ट देते हैं आपके हर सवालों के जवाब। तो अगर आप भी पूछना चाहते हैं खेती बाड़ी या पशुपालन से जुड़े हुए कोई भी सवाल, तो तुरंत फोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। आज आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर जी सी श्रोत्रिय जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
तो दोस्तों, अपने कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं अपने पहले Caller से Kshitij Sahu जी से, जो कि उड़ीसा के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो
हाँ हेलो।
क्षितिज जी बात कर रहे हैं?
हाँ हाँ मैं क्षितिज बोल रहा।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ मैडम बोलिए। नमस्कार मैडम।
सर, आपका सवाल आया था।
हाँ हाँ कॉल आया था।
जी सर, पूछिए अपना सवाल।
नहीं वो मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं अगर मेरा एक एक एकड़ जमीन है,
जी।
अगर मैं उसमें एलोवेरा या गुलाब का फूल का खेती करूँगा तो मेरे को हेल्प मिलेगा कि नहीं मिलेगा, वो थोड़ा पूछना चाहिए था।
जी।
अच्छा क्षितिज जी, पहले तो आपको ये तय करना है कि एलोवेरा लेंगे या गुलाब लेंगे। और आपने आ,
नहीं मेरे मेरे को सर एलोवेरा बहुत पसंद है, एलोवेरा।
अच्छा, एलोवेरा के लिए आपका जलवायु और ज़मीन दोनों उपयुक्त है, लेकिन जैसे आपकी चिंता है कि क्या लाभ होगा, लाभ तो पहले आपको यही देखना पड़ेगा कि आप बेचेंगे कहाँ, कौन खरीदेगा। आ, सबसे पहले तो ये बात ज़रूरी है। एक बार आप एलोवेरा लगाएंगे तो तीन साल तक उससे पत्ते ले सकते हैं। तो क्या वहाँ खरीदार कौन है ये देखना ज़रूरी है, क्योंकि उसी पे निर्भर करेगा कि आपका लाभ कितना होगा। तो पहले वहाँ कौन कौन खरीदार है ये पता करें, या तो भुवनेश्वर से पता कर लें या हमें यहाँ से नहीं पता होगा कि कौन करेगा, लेकिन जो लोग खास करके फार्मासिकल दवाइयाँ बनाते हैं वो लोग एलोवेरा के जूस या एलोवेरा के दूसरे पदार्थ बनाते हैं, अगर तो वहाँ कोई है तो उनसे बातचीत आपको करनी पड़ेगी। और वही एक बाज़ार भाव जब आपको बताएंगे तो आप ये तय करेंगे कि आपको कितना लाभ हो सकता है।
हाँ हाँ।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए। सर, ज़्यादातर देखा गया है कि एलोवेरा की खेती जहाँ पे कम पानी की ज़रूरत हो, मतलब जहाँ पे पानी की कमी हो वहाँ पे ज़्यादा हो सकती है। तो क्या राजस्थान के अलावा जो है वो साउथ इंडिया में भी एलोवेरा की खेती आराम से?
एलोवेरा की खेती आमतौर पे हम हर जगह कर सकते हैं, बहुत ठंडे इलाके में तो नहीं, लेकिन हाँ सारे जो हमारे उष्णकटिबंधीय क्षेत्र जिनको हम कहते हैं, जहाँ गर्मी ज़्यादा है और पानी की कम है, और ये एक तरह से पौधा बिना ज़्यादा देख रेख के उग सकता है, तो कहीं भी कर सकते हैं।
जी।
सवाल ये है कि आप एलोवेरा जब कर रहे हैं तो उसका उपयोग क्या करेंगे और मार्केट बाज़ार कहाँ है उसका, क्योंकि वो स्थिति ना हो जाए कि इतना एलोवेरा हो जाए कि लोग फिर सड़क पे फेंकें।
जी। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आप हमसे फ़ोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के ज़रिए भी जुड़ सकते हैं। हाल ही में हमारे पास फेसबुक के ज़रिए एक सवाल आया है सुमित शर्मा जी का, जो कि जम्मू के रहने वाले हैं। तो आइए बात करते हैं सुमित जी से और देते हैं उनके सवालों के जवाब।
हेलो।
हेलो, सुमित जी बात कर रहे हैं?
हाँ जी, हाँ जी मैम।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी नमस्ते मैडम।
जी सर, आपका सवाल आया था फेसबुक के ज़रिए।
हाँ जी, हाँ जी।
जी सर, पूछिए अपना सवाल।
हाँ जी, परिमल राइस है, कौन सी वैरायटी आप रेकमेंड करते हैं कि लगानी चाहिए? एक और इसका इसका यील्ड इसका यील्ड क्या है पर हेक्टेयर और एमएसपी क्या है इसका?
जी।
आ, सुमित जी, जो हम जो प्रोक्योरमेंट कर रहे हैं, जो खरीद कर रही है सरकार, उसमें तो सिर्फ साधारण चावल धान है वही कर रहे हैं।
हाँ जी।
जैसे आपने देखा होगा सोलह सत्रह वर्ष के लिए, 2016-17 वर्ष के लिए जो हमारा खरीफ के धान का एमएसपी था वो एक सौ एक हज़ार चार सौ सत्तर रुपये था प्रति क्विंटल।
ठीक।
और ए ग्रेड का जो था, ये तो जो साधारण था, और ए ग्रेड का था उसमें एक हज़ार पाँच सौ दस रुपये का प्रति क्विंटल एमएसपी रहा। तो इसके अलावा खरीदारी नहीं हो रही है, जैसे बासमती धान है या आ, मतलब सर, सरकारी स्तर पे नहीं, बाजार में तो है, तो एमएसपी वहाँ ही है जो इन साधारण जो हमारे धान है उस पे है, तो परमल पे आ, नहीं इस पे है।
हाँ, उसकी नहीं होती है, उसकी नहीं होती। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, वो वो पता है।
आ, कौन सा जिला आपके साथ लग रहा है पंजाब का?
हाँ जी, हाँ जी। ये सर इसका गुरदासपुर, गुरदासपुर।
हाँ, तो गुरदासपुर के कृषि विज्ञान केंद्र से पूछ लें आप कि उनके पास परमल की कौन सी वैरायटी है जो आप लगा सकते हैं, क्योंकि आपका जिला और गुरदासपुर दोनों एक जैसे हैं जलवायु में, तो वहाँ जो किस्म रिकमेंड की है और जो उपलब्ध है वो आपके लिए भी मुनासिब होगी।
इसका सर यील्ड क्या निकलता है पर हेक्टेयर, कोई आइडिया है आपको?
पर हेक्टेयर अगर आप निकालना चाहेंगे तो लगभग 35 से 40 क्विंटल निकल जाएगा।
ठीक,
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए।
thank you.
तो दोस्तों, इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, जो कि उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, सोमपाल जी। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो,
जी
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
नमस्कार मैडम।
सर आपका सवाल आया था।
हाँ, वो मिर्च में और उसमें बैंगन में पौधे सूख रहे हैं, पत्तियां एकदम अचानक, ना सुड़ी है ना कुछ।
जी
हाँ सोमपाल जी, आजकल जो मिर्च में और बैंगन में आप देख रहे होंगे कि पत्ते जो हमारे हैं पौधों के वो मुरझा रहे हैं और पत्ती मरोड़ रोग जिसको कहते हैं वो उस तरह का कुछ हो रहा है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो ये जो बीमारी है वो वाइट फ्लाई या एफिड्स वगैरह इनसे दूसरे कीड़ों से होती है। तो पहले हमें कीड़ों का नियंत्रण, कीट नियंत्रण जरूरी है। तो अगर आप इस पर मेटासिस्टाक अगर एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से छिड़काव करेंगे तो इस पर नियंत्रण हो जाएगा। लेकिन अभी जो नए पत्ते आ रहे हैं वो तो शायद इस तरह से प्रभावित नहीं है।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए। सर आपने थोड़ी देर पहले कहा था कि जो राइस की वैरायटीज़ के बारे में वो केवीके से भी संपर्क कर ले कि कौन सी वैरायटी उनके पास है, किस्म के लिए।
वो किस्म के लिए कि बीज किसका उपलब्ध है, क्योंकि ये लोग यूनिवर्सिटी में दूसरे जगह जो दूसरे स्रोत हैं, कृषि विभाग है या राष्ट्रीय बीज निगम है, ये लोग भी अपना बीज देते हैं तो वो वहाँ से भी पता कर सकते हैं।
जी, यूनिवर्सिटी में। जी, रजिस्टर, गवर्नमेंट रजिस्टर जो। जी। जी।
लेकिन चूंकि अगर आप विशेष तौर से कर रहे हैं, या तो बासमती राइस रहते हैं या पलमल रह रहे हैं या साधारण राइस जो अपना धान ले रहे हैं उसको देखना होता है, तो वो अपने क्षेत्र के हिसाब से चुनें क्योंकि विशेषता है।
हम्म।
आजकल तो संकर किस्में भी आ गई है जो बहुत ज़्यादा उपज दे सकती हैं, सत्तर क्विंटल अस्सी क्विंटल तक उपज आप ले सकते हैं।
जी।
दस टन यानी सौ क्विंटल तक भी अगर आप अच्छी खेती करें तो संकर धान से ले सकते हैं।
जी। जी।
तो आप क्या किस्म चाहते हैं और कितनी उपज चाहते हैं उसका निर्णय आपने लेना है, तो बीज की उपलब्धता सुनिश्चित करनी होगी। तो ये किस्म के संबंधी बात थी कि किस तरह के धान के लिए कौन सी किस्म लें, उसका चुनाव कैसे करें।
जी। जी, लेकिन सर बीज जो है वो केवीके से नहीं मिल सकती, वो यूनिवर्सिटी से ही मिलेगी।
केवीके एक तरह से यूनिवर्सिटी का ही माध्यम है।
जी।
ज़्यादातर जो कृषि विज्ञान केंद्र हैं, केवीके कृषि विज्ञान केंद्र, वो लोग किसी विश्वविद्यालय से संबंधित हैं, तो वहाँ कभी-कभी उनके पास कृषि विद्यालय से बीज भी उपलब्ध हो जाता है और जानकारी तो देंगे ही देंगे, तो दोनों चीज़ें ले सकते हैं।
जी जी। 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 तो दोस्तों इसी के साथ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ और कॉलर से और देंगे उनके सवालों के जवाब। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक।
हाँ मैम, मैं ये तुलसी के पौधे की खेती करना चाहता हूँ।
जी।
और मेरा जो प्रश्न है, इसकी विक्रय मैं कहाँ करूँ?
विजेंद्र जी, सबसे पहले तो आपने कहा खेती करना चाहते हैं तो पूरी जानकारी भी इस संबंध में लेनी होगी।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है पूछे अपना सवाल में। दोस्तों अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अपने अगले Caller से, विजेंद्र जी से, जो कि छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो विजेंद्र जी बात कर रहे हैं।
हेलो। हाँ नमस्कार मैम।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी मैम।
सर आपका सवाल आया था।
हाँ मैम, मैं ये तुलसी के पौधे की खेती करना चाहता हूँ।
जी।
और मेरा जो प्रश्न है, इसकी विक्रय मैं कहाँ करूँ?
जी
विजेंद्र जी, सबसे पहले तो आपने कहा खेती करना चाहते हैं तो पूरी जानकारी भी इस संबंध में लेनी होगी, तो एक ट्रेनिंग ले लें और कहाँ से बीज मिलेगा और आप अपनी पौध स्वयं तैयार करेंगे, कौन सी किस्म होगी, ये सारी जानकारी लेना ज़रूरी है।
हाँ जी।
राम तुलसी करेंगे या श्याम तुलसी करेंगे, तो ट्रेनिंग की जहाँ तक बात है तो रायपुर कृषि विश्वविद्यालय से संपर्क कर लें। और ख़ास करके जो तुलसी का अनुसंधान हमारे देश में हो रहा है वो गुजरात में एक संस्था है, वहाँ हो रहा है, directorate of medical and aromatic plant research, जो आनंद के पास है एक जगह जिसका नाम है बोरियावी, तो वहाँ से ट्रेनिंग हो सकती है, लेकिन ये दूर होगा आपके यहाँ से, तो रायपुर में पता कर लें कृषि विश्वविद्यालय में कि वो इस पर ट्रेनिंग दे रहे हैं या नहीं, और कौन सी किस्म और क्या बीज उपलब्ध करा रहे हैं। जहाँ तक सवाल इसको बेचने का है तो बेचने के लिए तो आयुर्वेद वाले ही ज़्यादातर इसे लेंगे, तो वहाँ कौन ले रहा है ये आपको अपने स्तर पे पता करना होगा कि कहाँ बिक्री करेंगे।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए।
जी धन्यवाद सर। धन्यवाद।
सर हमारे कोई किसान अगर तुलसी की खेती करना चाहते हैं तो वो क्या बीज से तुलसी की खेती करे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा या पौध लगाना ज़्यादा फ़ायदा होगा?
अंततोगत्वा यानी आखिर में तो आपको पौध ही लगानी है, बीज बहुत छोटा है, तो क्यारी बना करके पौध तैयार करें।
जी जी। जी। मतलब पौध लेना मार्केट से ज़्यादा अच्छा होगा या फिर बीज?
अपना स्वयं का करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि बाज़ार से आप पौध कोई दे रहा है या नहीं दे रहा है, क्योंकि अगर आप नई खेती कर रहे हैं तो बाज़ार में पौध उपलब्ध नहीं है।
जी। जी, और जितना आपको चाहिए उतना पॉसिबल नहीं होगा।
हाँ, तो अपने ही क्यारी लगाएं तो ज़्यादा अच्छा है।
जी तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले Caller से, जो कि पंजाब के रहने वाले हैं, मुस्ताक जी। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो
हेलो, हाँ जी।
मुस्ताक जी बात कर रहे हैं।
हाँ जी।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी मैडम जी नमस्कार जी।
जी सर, आपका सवाल आया था।
हाँ जी मैडम जी।
सर पूछे अपना सवाल।
हमारे यहाँ पर पेड़ लगे हुए हैं फ्रूट वाले, फलों वाले, नींबू के हैं, किन्नू के हैं सर जी।
जी।
उसका फल जो पीला पड़ जाता है तो गिर जाता है।
आ, मुश्ताक भाई, आप के यहाँ जो फल खेत में लगे हुए हैं ना, ये
नहीं, हमारा प्लाट है सर जी घर के पास।
घर के पास है, संगरूर में ही?
हाँ जी हाँ जी, हम, हम संगरूर के पास हमारा गांव है।
अच्छा, तो कुछ देखिए, एक तो बढ़वार की बात है कि वो अच्छी तरह से बढ़ रहे हैं या नहीं है, और दूसरा फल लग के गिरने लगते हैं वो बात है।
हाँ जी।
तो इसमें सबसे पहले तो पौधों को अच्छी खुराक मिलनी चाहिए।
हाँ जी बा
तो खाद वगैरह जो हम देते हैं वो उस पर ध्यान रखना है।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी।
तो कीनू के लिए, नींबू के लिए, चीकू के लिए, जो भी आपके पास फल के पौधे हैं उसमें कितने उम्र के हैं उस हिसाब से खाद डलता है।
हाँ जी।
तो एक तो ये तय करें कि हम उनमें आवश्यक जो खुराक है, खाद है, वो डाल रहे हैं।
ठीक है। हाँ जी।
और इन सब पौधों में जो फल वाले पौधे हैं उनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश यानी जो मुख्य तत्व हैं यूरिया, डीएपी और एमओपी से हम डालते हैं, उसके अलावा सूक्ष्म तत्व इनकी भी ज़रूरत होती है।
हाँ जी हाँ जी। हाँ हाँ जी। ठीक है।
तो किस कितने उम्र का पौधे हैं और क्या हमें खुराक चाहिए और कब देना है, ये जानकारी आप ले लें जो भी आपके पास पौधे हैं उनके लिए।
ठीक है जी। हाँ जी। हाँ जी।
और आपके यहाँ संगरूर में कृषि विज्ञान केंद्र जो पंजाब Agriculture यूनिवर्सिटी का है, या महकमा भी है खेती बाड़ी का, ज़राअत का महकमा, जिसमें आप पता कर सकते हैं कि क्या करना है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। ठीक है जी।
दूसरा जो गिरने का कारण होता है, कभी-कभी हमारा उसमें पानी देने का तरीका ठीक नहीं होता है।
ठीक है। हाँ जी।
पानी अगर आपका खारा है, पहले तो उसकी जांच करवा लें, मिट्टी की भी जांच कराएं तो अच्छा होगा प्लॉट की।
हाँ जी, नहीं
तो एक पत, खारा नहीं है तो बहुत अच्छी बात है।
ठीक है, नहीं पानी तो खारा नहीं है सर जी।
आ, मिट्टी की भी जांच करवा लें तो भी पता चल जाएगा कि कौन से तत्व देने चाहिए।
हाँ जी। ठीक। ठीक है सर।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए।
हाँ जी मैडम जी, शुक्रिया, thank.
तो दोस्तों यहाँ वक्त हो गया है एक और छोटे से ब्रेक का, लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए Green TV.
हाँ जी सर जी, हमने नरमे की बिजाई करनी है, तो उसमें कौन कौन सी खाद डालें जी?
जी।
आ, अशोक जी, जो आप बिजाई करेंगे तो कौन सी किस्म ले रहे हैं, संकर किस्म ले रहे हैं कपास की या साधारण किस्म ले रहे हैं?
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है पूछे अपना सवाल में, जिसमें आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हमारे कृषि विशेषज्ञ देते हैं आपके हर सवालों के जवाब। तो दोस्तों अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अपने अगले Caller से, अशोक जी से, जो कि हरियाणा के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो,
हाँ जी।
अशोक जी बात कर रहे हैं।
जी सर।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी मैडम नमस्कार।
सर आपका सवाल आया था,
हाँ जी।
सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछे अपना सवाल।
हाँ जी सर जी, हमने नरमे की बिजाई करनी है, तो उसमें कौन कौन सी खाद डालें जी?
जी जी
अब अशोक जी, जो आप बिजाई करेंगे तो कौन सी किस्म ले रहे हैं?
हाँ जी। उसमें सात सौ तिहत्तर नंबर राशि का और पैंसठ अठासी श्री राम कंपनी का।
अच्छा जी, तो जो बीटी कपास है उसमें जो मात्रा चाहिए नाइट्रोजन फास्फोरस पोटाश की, वो सत्तर सेवन जीरो सात शून्य सत्तर किलोग्राम नाइट्रोजन चाहिएगा।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। ठीक है। ठीक है जी।
तो यूरिया में छियालीस प्रतिशत है तो कितना लगेगा ये देख लें, और दो टुकड़ों में देंगे तो अभी बिजाई के समय डीएपी डालें एक कट्टा पचास किलो का, एक कट्टा एमओपी भी डालें।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। ठीक है।
वैसे एमओपी की ज़्यादातर हरियाणा में सिफारिश नहीं है, लेकिन मैं अपनी तरफ से ये सिफारिश कर रहा हूँ क्योंकि एमओपी डालने से बीमारी कम लगती है और जो रेशा बनता है कपास का वो लंबा होता है और मजबूत होता है।
ठीक। हाँ जी। हाँ जी।
और पिछली बार हमने देखा कि जब वहाँ वाइट फ्लाई लगी थी, सफ़ेद मक्खी लगी थी पंजाब और हरियाणा में, तो उन खेतों में जहाँ पोटाश डाला गया था वहाँ कम इसका असर हुआ था।
हाँ जी।
तो इसलिए मैं ये अपनी तरफ से सिफारिश कर रहा हूँ, विश्वविद्यालय की शायद सिफारिश न हो तो ये भी देख लें। अगर आपने मिट्टी के नमूने की जांच कराई है और उसके आधार पर सिफारिश बनती है तो वो और अच्छी बात है, लेकिन बिजाई के समय 50 किलो यूरिया, 50 किलो डीएपी और 50 किलो म्यूरेट ऑफ पोटाश ये ज़रूर आप इस्तेमाल करें ताकि हमारा पौधा शुरू से ही मजबूत हो और बीमारी और आ, आ, कीड़ों से लड़ने के लिए उसमें पूरी ताकत रहे। दूसरी बात यह है कि दीमक के लिए भी आपको ध्यान रखना है, तो उसके लिए क्लोरोपायरीफॉस का भी अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो दीमक नहीं होगा।
हाँ जी। ठीक है जी।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, जयप्रकाश जी से, जो कि बिहार के वैशाली में रहते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो,
हेलो।
जयप्रकाश जी बात कर रहे हैं।
जी।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
जी नमस्ते।
जी सर, आपका कोई सवाल आया था।
जी।
जी सर, आप क्या जानना चाहते हैं, पूछे अपना सवाल।
जी एक कद्दू पे कीड़े लग गए हैं, वो चाट जाते हैं पत्ते।
जी
जयप्रकाश जी, अगर कद्दू में अभी कीड़े लगे हुए हैं तो हम आपको ये सलाह देंगे कि एक लीटर मेलाथियान पचास ईसी वाला, इसको 200 से 250 लीटर पानी में मिला करके अभी छिड़काव करें और 15 दिन बाद एक बार फिर छिड़काव कर दें, तो जो कीड़ों का है वो नियंत्रण हो जाएगा।
जी।
आप और भी कुछ जानना चाहते थे?
जी सर, हाँ सर, ये रेन रेन वाटर हार्वेस्टिंग के बारे में जो छतों के छतों पर जो
हाँ, देखिए वैशाली ज़िले में बहुत ज़्यादा अनुसंधान हुआ है। एक तो घरों के पर से जो वर्षा का पानी एकत्रित करना है वो, और दूसरा खेत में जब आपका वर्षा हो जाता है तो बहुत सा आपका जलमग्न हो जाता है, खास करके गंगा के किनारे का इलाका, तो वहाँ भी गहराई से पानी एकत्रित हो ज़मीन में, वो भी अनुसंधान काफ़ी अच्छे अच्छे हुए हैं वहाँ पर। आमतौर पर एक नई पद्धति वहाँ चली है, जो खेतों में पानी भर जाता है वर्षा ऋतु में और निकलता नहीं है और देर हो जाती है रबी की बुआई में भी, तो वहाँ आजकल पाइप डाले गए हैं खेतों में गहराई तक।
जी सर, इसी के बारे में सर बताइए।
हाँ, वर्टिकल ड्रेनेज जिसको खास करके कहा है कि खड़ा खड़ी नालियाँ। बाकी तो दूसरी जगह हम जो पानी की निकासी करते हैं खेत के चारों, खेत के जहाँ ढलान की अवस्था है वहाँ नाली बनाते हैं ताकि वहाँ पानी रिस कर कर और खेत के बाहर निकल जाए। लेकिन बहुत से बार वैशाली के आसपास ऐसी संभावना नहीं रहती कि हम पानी को कहाँ निकालें, पानी के निकास की पूरी व्यवस्था नहीं है, तो जो निचली सतह है भूमि की उनमें उसको उतारने की कोशिश करते हैं और पाइप के ज़रिए, परफोरेटेड पाइप भी हैं और कुछ गहराई पे उसको लगाते हैं ताकि पानी नीचे ज़मीन में समा जाए। तो ये कुछ अनुसंधान हुए हैं, वैशाली ज़िले की मैं बात कर रहा हूँ।
जी सर।
तो
सर इसमें बताएं सर, ये कितना मतलब अंदर पाइप और किस साइज का पाइप डालना पड़ेगा ये सर?
ये छः इंच और एक फुट के पाइप भी डाले हैं और मोटे पाइप भी डाले हैं ताकि गहराई से ढलान के वक्त वहाँ पानी उनमें पाइप में चला जाए और नीचे चला जाए। ऊपर वाला पाइप थोड़ा मोटा रखते हैं और उसके नीचे अगर और गहराई तक जाना है 25 फीट 30 फीट तक, तो नीचे तक पाइप की गहराई करते हैं। तो इसके लिए पहले से तैयारी करते हैं जब खेत खाली होते हैं, चूँकि मालूम है कि यहाँ पर पानी वर्षा का इकट्ठा हो जाता है, तो उस तरह से वर्टिकल ड्रेनेज, खड़ी जल निकास व्यवस्था <laughs> ये आजकल चालू हुआ है।
सर ये
जहाँ तक घरों से छत के पानी का निकालने का सवाल है, तो जहाँ से भी पानी हमारे छत का आ रहा है नालियों से, वो नालियों का पानी हम एक पक्के गड्ढे में डालते हैं, उसमें बालू और कंकड़ भी बिछाते हैं ताकि वो साफ रहे और वहाँ जो पानी नीचे रिस रहा है वो ज़मीन में जमा रहे।
जी।
और कुछ लोग पानी इकट्ठा भी कर सकते हैं। एक तो ज़मीन का पानी का स्तर बढ़ाना उस उद्देश्य से और पानी इकट्ठा करना उस उद्देश्य से। तो वो एक टैंक बना के, पक्का टैंक बना के इकट्ठा किया जाता है। तो सारी जो नालियाँ आ रही छत से जहाँ से पानी गिरता है, वो पाइप आपको एक गड्ढे में या टैंक में डालना है। तो वो तो साधारण सी तरकीब हुई। अभी जो छत का ढलान रखना है थोड़ा सा एक प्रतिशत ताकि वो एक तरफ पानी उन नालियों में आ जाए, तो इस तरह से हम करेंगे।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए। सर, आपने बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी हमारे सभी कॉलर्स को। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए और ये सारी जानकारी हमें देने के लिए।
आपका भी धन्यवाद।
तो दोस्तों, इसी के साथ अगर आप भी जानना चाहते हैं खेती बाड़ी या पशुपालन से जुड़े हुए कोई भी सवाल, तो तुरंत फ़ोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फ़ोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के ज़रिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। फिलहाल आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए Green TV. नमस्ते।